बिछिया थाना क्षेत्र के भटलो गांव में उस समय सनाका खिंच गया जब सुबह गांव के लोग सोकर उठे तो गांव के ही साठ वर्षीय राम मिलन कोल के अपने बिस्तर पर मृत हालत में पड़े होने की जानकारी मिली। घटना की जानकारी आग की तरह फैली और देखते ही देखते आसपास के लोग एकत्र हो गए। पूरे मामले की जानकारी बिछिया थाना प्रभारी जगदीश सिंह ठाकुर को दी गई तो आनन फानन में वह भी मौके पर पहुंचे। थाना प्रभारी ने मौका मुआयना करने के बाद पंचनामा कार्यवाही कर सबका पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया। बताया जाता है कि राम मिलन अपनी बीस वर्षीय बेटी के साथ घर में सो रहा था। सुबह जब परिवार के लोग सोकर उठे तो देखा कि गले में चाकू का निशान है, जहां से खून बह रहा था, जिसके चलते माना जा रहा है कि उसकी मौत हो गई है। पुलिस ने बेटी से पूछताछ किया तो वह कोई स्पष्ट जवाब नहीं दे पाई है। बताया जाता है कि बेटी मानसिक रूप से कमजोर है। फिलहाल पुलिस परिवारजनों के साथ साथ आसपास के लोगों से पूछताछ कर मामले की जांच शुरू कर दी है। पूरे मामले को लेकर थाना प्रभारी जगदीश सिंह ठाकुर ने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
ये क्या है पूरा मामला?
जी हाँ, आज सुबह करीब साढ़े छः सात बजे जो है एक सूचना मिली थी कि एक व्यक्ति को जो है, जो नाम है उसका राम मिलन कोल, उसके ऊपर किसी व्यक्ति ने जो है एक धारदार हथियार से जो है गले के साइड में जो है चाकू से हमला कर दिया है। सूचना पर हम लोग तस्दीक के लिए गए थे तो देखा कि एक कान के नीचे जो है धारदार हथियार से उसका एक कट लगा हुआ है और उसी से उसकी जो है मृत्यु होना संभावित है। और आगे कार्रवाई जो है के लिए हम लोग लगे हुए हैं, जैसे जो भी तथ्य सामने आएंगे आप लोगों को अवगत कराया जाएगा।
प्रारंभिक जांच में कुछ जानकारी सामने आई, परिजनों को संदेह जताया है किस पर?
अभी चूँकि उसका किसी से वाद विवाद था नहीं और बहुत ज़्यादा सीधा व्यक्ति है, तो इस तरीके से समझ में आ रहा है कि कुछ पारिवारिक ही विवाद हो संभावना है और अभी कहा कुछ नहीं जा सकता है, क्या तथ्य सामने आएंगे। जो भी होगा तो विवेचना का पार्ट है, वो आपको अवगत हो जाएगा वो।